जरा सोचो तुम एकलौते इंसान हो जो भूतों को देख सकता है और इसी जक्कर में बाकी सब तुमें पागल समझने लगे कुछ ऐसा ही होता है मोडेस्टो के साथ कहानी की शुरवात होती है एक डांस पार्टी से जहां सभी स्टूडेंट्स इंजॉय कर रहे थे लेकिन एक लड़का अकेला बैठा बस देख रहा था अचानक उसे एक लड़की दिखाई दी जिसने उसे डांस के लिए बुलाया वो दोनों डांस करने लगे लेकिन जैसे ही वो लड़की को किस करने गया तो बाकी बच्चे उस पर जोर जोर से हसने लगे असल में वो लड़की असली नहीं बलकि एक भूत थी जो सिर्फ उस लड़के को ही दिखाई देती थी लड़के को इसका ऐसास हुआ और वो डर के मारे पीछे गिर गया लेकिन वो भूतनी गुसा होकर उस पर चिलाने लगी और अचानक हवा में गायव हो गई काफी साल बाद अब वो लड़का मोडेस्टो एक टीचर वन गया है कुछ बच्चों ने उसके साथ एक प्रैंक किया और बदकिस्मती से उस समय प्रिंसिपल उसे देख रहा था उसने बच्चों को ना समाल पाने की वज़य से मोडेस्टो को नौकरी से ही निकाल दिया सडक से जा रहा था जब उसे एक आदमी दिखा जो सडक पार कर रहा था मोडेस्टो ने चिला कर उसे रोकना चाहा लेकिन एक ट्रक उस आदमी के आर पार हो गया असल में वो भी एक भूत ही था उधर स्कूल में एक टीचर लाइबरेवी में बुक की फोटो कापी कर रहा था जब हमें एक स्केलिटन खुद बखुद चलता हुआ दिखाई दिया लेकिन उसने मुड़कर देखा तो स्केलिटन वहीं का वहीं था जब टीचर अपना काम करने लगा तो स्केलिटन ने पीछे से आकर उसे पकड़ लिया और उसी का सर मशीन में रखकर बहुत सारी फोटो कापी निकाल दे तभी वहां किताबे और स्टेबलर्स खुद बखुद उड़ने लगे और उस टीचर पर हमला कर दिया इस तरहां टरा कर भूतों ने टीचर को खिड़की से बाहर ही फैंक दिया स्केलिटन उपर से ये सब देखकर जोर-जोर से हसने लगा इसके बाद स्कूल की डारेक्टर टीना से एक आदमी मिलने आया वो आर्ट टीचर से मिलना चाता था लेकिन बाकी के बहुत सारे टीचर की तरहां वो भी स्कूल छोड़कर जा चुका था उस आदमी का नाम उटेगी है और वो पेरेंट्स असोसियेशन का एक लौता मेंबर बचा था स्कूल की इतनी बुरी हाला देख कर स्कूल की मार्किन टीना से मिलने आए उसने टीना को आखरी मौका देकर कहा कि अगर 6 महीने के अंदर अंदर स्कूल के हालात नहीं सुधरे तो उन्हें मजबूरन स्कूल को बंद करना पड़ेगा कुछ समय बाद मोडेस्टो उसी स्कूल में इंटर्व्यू देने आया उसने टीना से जूट कह दिया ना ना आर्ट स्कूल्स ने निकाला थोड़ी है मुझे वो तो मुझे पसंद नहीं आये इसलिए मैंने छोड़ दिये इस समय टीना को टीचर्स की सद जरूरत थी तो उसने मोडेस्टो को उसी समय जॉइन करने को कहा इसके बाद वो पहली क्लास लेने जा रहा था जब उसने एक लड़की को उसे क्लास रूम तक ले जाने को कहा लेकिन उन्हें जल्द ही पता चल गया कि मोडेस्टो उन्हें देख सकता है असल में वो स्टूडेंट्स नहीं बलकि भूत थे वो भूतों से पीछा छोड़ा कर सीधा टीना के पास पहुँचा वहां उसे उन्हीं पाथ स्टूडेंट्स की तस्वीरे दिखी जो कुछ साल पहले मारे गए थे एक बार फिर से मोडेस्टो का पाला भूतों से पढ़ गया था इसलिए वो नौकरी छोड़कर स्कूल से भाग गया उन स्टूडेंट्स और टीना ने उसका पीछा किया लेकिन भूत स्कूल गेट से बाहर नहीं जा पाए रात को टीना उसके घर आई और उसने कहा कि उसे मोडेस्टो की बात पर पूरा विश्वास है वो बाकियों की तरह उसे पागल नहीं समझती मोडेस्टो ने बताया कि उसने लाइबरेरी में पांच भूत देखे हैं और उनमें मैरेवी नाम की लड़की तो प्रेगनेंट है टीना ने बताया जब उसकी मौत हुई तब भी वो प्रेगनेंट थी उधर कुछ शरारती बच्चे काला जादू करके भूतों से बात करने की कोशिश कर रहे थे कुछ देर बाद डैनी और पिंक फ्रॉइड नाम के भूतों ने उन्हें किताबें और कुरसियां हवा में उड़ा कर ड़ा कर भगा दिया लेकिन एलसा नाम की लड़की बिना डरे वहीं बैठी रही वो जॉड से बात करके पूछने लगी कि उसकी मौत कैसे हुई थी उधर टीना ने मोडेस्टो को बताया कि जब उसके पिता स्कूल के डारेक्टर थे तब एक क्रिस्मस पार्टी के दोरान पांच बच्चे डिटेंशन में थे अचानक वहां आग लग गई और तेज म्यूजिक की वज़े से फायर अलाम सुनाई नहीं दिया जिससे उन पांच बच्चों की मात हो गई तब ही टीना और मोडेस्टो को भागते हुए बच्चे दिखाई दिये जिने डैनी और पिंक फ्रॉइड डना रहे थे टीना ने कहा कि इन मरे हुए बच्चों को स्कूल छोड़ने के लिए मनाने में उसे मोडेस्टो की मदद चाहिए अखिरकार मोडेस्टो को कोई मिल गया था जो भूत देखने पर उसे पागल नहीं समझता था इसलिए वो खुशी-खुशी मान गया उस दिन उसने साइकाट्रिस्ट की दी हुई दवाईयां फैंक दी और उस भूत को सड़क पार करने भी सिखाई फिर वो उसी लाइबरेरी में मरे हुए बच्चों से बात करने पहुंचा आखिर कोई तो था जो उन्हें देख सुन सकता था ये जानकर वो सब भी बहत खुश हो गए लेकिन जब मोडेस्टो ने उन सब से स्कूल छोड़कर जाने को कहा तो उन्होंने उसे तारों से बान कर उल्टा लटका दिया बाद में मोडेस्टो ने साइकाइट्रिस्ट के मरे हुए बाप से बात की उसने कहा कि जब किसी की कोई इच्छा या काम अधूरा रह जाए तो वो भूद बन जाता है उसके मताबिक उन स्टूडेंट्स को अपनी पढ़ाई पूरी करके ग्रैजुएट होना होगा तब जाकर उन्हें मुक्ती मिल पाईगी लेकिन जब मोडेस्टो ने उन्हें पढ़ाना शुरू किया तो सिर्फ एंजिला ही खुश हुई लड़कों ने तो उसे पकड़के उसके गहने तक तोड़ने की कोशिश की बाद में मोडेस्टो ने स्कूल की डिसेप्शनिस्ट मैनुईला से उन बच्चों की फाईल्स निकल वाई कुछ देर बाद मोडेस्टो ने लाइबरेरी में उन बच्चों को मुबाइल पर गाने सुनाएं एक फोन में हजार गाने होने की बात सुनकर उनके होश ही उड़ गए मोडेस्टो ने उन्हें बताया कि उनके मरने के बाद दुनिया में बहुत तरक्की हो चुकी है बात में सब ने फैसला किया कि वो पढ़ाई करके सारी नई चीजों के बारे में सीखेंगे और आखिरकार इस दुनिया से मुक्त हो जाएंगे लेकिन डैनी इसके खिलाफ था अगले दिन मोडेस्टो ने देखा कि सबी स्टूडेंस पढ़ाई के लिए तयार बैठे थे उधर एलसा जॉर्ज से बातें करते करते उसके प्यार में पढ़ चुकी थी वो दोनों एक दूसरे से फ्लर्ट करने लगे एंजला ने बच्चों को फंक्शन के लिए गाने की प्रैक्टिस करते सुना मोडेस्टो को भी पता चला कि ये फंक्शन टीना के पिता के लिए है डैनी ने एंजला को गाने के लिए उकसाया और कहा कि भूतों की आवाज कोई नहीं सुन पाएगा लेकिन पीछे से उसने माइक की आवाज तेज कर दी और एंजला की भूती आवाजे सुनकर सब हौल से भाग कड़े हुए डैनी की इस करतूद से जॉर्ज और डैनी के बीच बहस चिड़ गए डैनी ने गुस्से में जिन्दा बच्चों की चीजे गिरा दी और एलसा का लैप्टॉब भी तोड़ दिया एलसा और जॉर्ज कम्प्यूटर के जरीए एक दूसरे से मीटी मीटी बाते करते रहे अगले दिन जब चारों भूद पढ़ाई कर रहे थे तब डैनी ने वहाँ आकर एक सवाल का सही जवाब दे दिया तब ही टीना वहाँ अपनी प्रॉब्लम लेकर आ गई और डैनी ने मोडेस्टों की खिलने उड़ाते हुए कहा कि वो तो टीना का कुटता है टीना ने बताया कि स्कूल की मालकिन भी फंक्शन पर आने वाली है उसे डर था कि अगर उसके सामने कुछ भी गड़़ हुई तो वो अपने पिता के बनाए स्कूल को खो देगी मोडेस्टों ने उसे शांत किया और दोनों डांस करने लगे पांचों स्टूडेंट्स भी उपर से नजारा देख रहे थे जैसे ही टीना उसे किस करने के लिए आगे बढ़ी मोडेस्टों वहां से भाग गया क्या आदमी है जैसे जैसे दिन बीटते गए वो सभी पढ़ाई में अच्छे होने लगे वो जिम करते साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स परफार्म करते और अच्छे से अपना होमवर्ग भी करते थे अब स्टूडेंट्स के एक्जाम होने वाले थे जॉर्ज ने ऐलसा से कहा कि उसे जल्द ही वहां से जाना होगा ऐलसा ने भी भावुक होकर जवाब दिया कि वो भी उसके साथ आना चाहती है उसमें ये भी कहा कि वो उससे बहुत प्यार करती है और जल्द ही उससे मिलेगी पांचो बच्चों ने एक्जामस दिये कुछ ने नकल करके तो कुछ ने पर्चियों से देखकर और आखिरकार सब पास हो गए हालांकि डैनी ने पेपर खाली छोड़ दिया था लेकिन मोडेस्टों ने उसे भी कुछ नंबर देकर पास कर दिया तभी उन्हें एक सफेद लाइट दिखाई दी और सब हाथ पकड़ कर स्वर्ग जाने के लिए तैयार हो गए लेकिन असल में ये तो सूरज की रोशनी थी जिससे कुछ भी नहीं हुआ इससे पांचो भूत कावी नाराज हो गए और पूरे स्कूल में हंगामा कर दिया मोडेस्टों ने एक बार फिर से साइकाइट्रिस्ट के बाग से बात की उसे पता चला कि मुक्ती बाने के लिए उन सब को अपनाना होगा इस बुड़े को खुद तो मुक्ती मिली नी खुद बंदूख चलाई नी चले फोज को ट्रेनिंग देने मोडेस्टों भाग कर टीना से मिलने स्कूल पहुँचा लेकिन उटेगी और सभी पेरेंट्स ने मिलकर पूरे हंगामे का इलजाम मोडेस्टो पर लगा कर उसे स्कूल से निकाल दिया लाइबरेरी में अपना सामान पैक करके उसने स्टूडेंट्स से कहा कि उन्हें अपनी अधूरी इच्छाएं पूरी करके खुद को अपनाना होगा तभी उन्हें मुक्ति मिल सकती है तभी खुलासा होता है कि क्रिस्मस पार्टी में डैनी नहीं आग लगाई थी जिससे उन सब की मौत हुई उसने आज तक कुछ नहीं बताया क्योंकि वो नर्क नहीं जाना चाहता था उधर टीना और मॉडेस्टो की भी बहस हो गई सकूल में टीना बारबार मॉडेस्टो को कॉल कर रही थी उसमें मैनवیला से अनाउंस करने को कहा कि पाँचों मरे हुए स्टूडेंट्स उसे लाइबरेडी में मिले टीना ने उन्हें मोडेस्टो के जाने की खबर दी, पांचो भूद भी उसे याद कर रहे थे इसलिए पिंक फ्रोईड मैनवाला के शरीर में घुश कया और मोडेस्टो को कॉल करके स्कूल में वापस आने को कहा लेकिन मोडेस्टो वापस आने के लिए तभी माना जब उसने सुना कि टीना उससे प्यार करती है बाद में एंचला मैरवी को एक लेटर देती है जो 20 साल पहले उसके बॉइफरेंड ने गलती से एंचला के लॉकर में डाल दिया था फ्रॉइट ने लेटर पढ़ा जिस पर लिखा था कि वो मैरवी से शादी करके उसके बच्चे को अपनाना नहीं चाहता उसने लिखा था कि मैरवी उसे भूल जाये तो अच्छा होगा इसके बाद उन तीनों भूतों ने एक दूसरे को गले लगा लिया जल्द ही फंक्शन का दिन आ गया उटेगी और टीना ने स्कूल की मालकिन का स्वागत किया मोडेस्टो भी वहाँ आ गया था और पांचो बच्चों ने मिलकर उससे माफी मांगी मोडेस्टो को वहाँ देखते ही उटेगी चिड गया लेकिन तभी भूतों ने उस पर फुटबॉल्स की बारिश कर दी मोडेस्टो ने भूतों को रोका और तभी हमें पता चला कि असल में उटेगी ही मैरवी का बॉइफरेंड है अंदर आडिटोरियम में बोरिंग उपरा सुनकर पबलिक सो रही थी इसलिए मोडेस्टो ने एंजला से गाने में जान डालने को कहा तभी एंजला एक लड़की के शरीद में घुस गई और 20 साल पुराना गाना परफॉर्म करके सब को अपना दिवाना कर दिया अचानक उटेगी बीच में आ गया और जैसे ही वो खुद को स्कूल का प्रिंसिबल बनाने वाला था डैनी ने उसके शरीर में घुस कर उसकी पैंट उतार दी बस फिर उसकी शेम शेम पॉपी शेम हो गई और उसका प्रिंसिबल बनने का सपना सपना ही रह गया आखिरकार डैनी ने आग लगाने के लिए अपने दोस्तों से दिल से माफी मांगी उधर जोर्ज एलसा को ढूनने गया लेकिन वो तो पूल में डूप चुकी थी वो भी मर कर जोर्ज के साथ जाना चाहती थी लेकिन जॉर्ज ने उसे जिन्दा रहने के लिए मनाया उसने कहा कि वो आराम से अपनी जिन्दी की जी ले क्योंकि उसके बाद की दुनिया में वो उसका इंतजार करेगा और तभी एलसा की आँख मोडेस्टो की गोद में खुली जिसमें उसे पूल से निकाला था अखिरकार सब की अधूरी इच्छाएं पूरी हो चुकी थी डैनी की इच्छा थी सब को सच बताना एंजला चाहती थी स्टेज पर गाना गाना जॉर्ज तो बस एक लड़की को किस करना चाहता था और मैरवी की इच्छा थी अपने बॉइफरेंड का सच जानना अब सिर्फ पिंक फ्रोइड बचा था जो बस पार्टी करना चाहता था आखिरकार पिंक फ्रोइड भी मस्त पार्टी करके टली हो गया मैरवी का बच्चा पेट में लात मानने लगा और चारों और लाइट स्टिम्टि मानने लगी आखिरकार उनकी मुक्ती का समय आ गया था सबने एक दूसरे का हाथ कसकर पकड़ लिया इसी बीच टीना ने भी मोडेस्टो का हाथ थाम लिया पांचो भूच जगमगाने लगे और एक तेज सफेद रोशनी में समा कर गायब हो गए आखिरकार बच्चों को मुक्ती दिला कर मुडेस्टो और टीना ने किस किया और मुझे थोड़ी शांती मिली कि इस बावली मूच का घर भी बस जाएगा